दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं बैंक की स्टेटमेंट को रिकंसाइल करना। दोस्तों अगर हमारे बैंक स्टेटमेंट में और हमारे बुक्स में जो हमने बैंक का लेजर क्रिएट किया हुआ है उसके Closing Balance में अगर कोई डिफरेंस आता है तो वो डिफरेंस क्यों आता है, अगर आ भी जाता है तो उसका समाधान कैसे होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये सारी बातें प्रैक्टिकली सीखेंगे ओरिजिनल बैंक की स्टेटमेंट के साथ कि हम बैंक की स्टेटमेंट को हमारी बुक्स के साथ किस तरीके से मैच करेंगे, अगर कोई डिफरेंस आता है तो उसे रिकंसाइल किस तरीके से करेंगे। तो दोस्तों आज ये सारा हमारा वीडियो जो प्रैक्टिकली रहने वाला है। अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, अपना टैली सॉफ्टवेयर में नॉलेज और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो आज की वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखिएगा, कोई भी स्टेप आप स्किप मत करना। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरीके की वीडियो और भी लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हमारे पास एक ये बैंक की तरफ से हमें मिली हुई बैंक की स्टेटमेंट है और हमने हमारी कंपनी में भी बैंक की ये ट्रांजैक्शन करके रखी हुई है। तो सबसे पहले हमारे सॉफ्टवेयर में हम बैंक के लेजर को ओपन करेंगे। इसके लिए हम गेटवे ऑफ टैली पे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर आएंगे और उसके बाद में हम अकाउंट्स बुक पर आएंगे और लेजर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया का लेजर मैंने क्रिएट किया है, एफ टू से करके इसकी सारी डिटेल ओपन कर लेंगे फाइनेंशियल ईयर 2020-21 की। तो अभी यहाँ पे देख रहे हैं जो मेरा टोटल पीरियड आ रहा है 1 अप्रैल 2020 से लेके 31 मार्च 2021 तक का, और ये सारी ट्रांजैक्शन अब ओपन हो गई है। और ये जो हमारे पास स्टेटमेंट है ये भी फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के पूरे साल की है। तो अगर हम Closing Balance की बात करें तो अगर बैंक की स्टेटमेंट की तरफ से बोला जाए, देखा जाए तो इसका मतलब होगा भी ये बैंक तो ये कह रहा है भी आपका पैसा हमारे पास तीस हजार आठ सौ इकतालीस रुपये जमा है। अगर हमारी बुक्स की अगर बात करें तो हमारी बुक्स ये बोल रही है भी आपका पैसा बैंक में अभी इक्कीस हजार पाँच सौ सोलह रुपये ही बचा है। तो यानी कि इन दोनों का डिफरेंस आ गया। अब ये तीस हजार आठ सौ इकतालीस और हमारी जो बुक्स में आ रहा है इक्कीस हजार पाँच सौ सोलह रुपये का। तो दोस्तों अक्सर होता क्या है, ये दोनों का डिफरेंस आने का कारण ये कोई एंट्री नहीं है भी हमने कोई गलत एंट्री कर दी, एंट्री बिल्कुल हमारी सही है। तो दोस्तों अक्सर ये होता है जब हम फाइनेंशियल ईयर एंड होता है, जब 31 मार्च आती है तो कई ऐसे चेक होते हैं जो हम 31 मार्च को पार्टियों को इशू करते हैं। तो हमारी तरफ से तो वो 31 तारीख को इशू हमने चेक कर दिया पार्टी को, लेकिन वो जो चेक है वो पार्टी ने सेम डेट यानी कि 31 तारीख को बैंक में जमा नहीं करवाया। उसने चेक है जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर को अप्रैल मंथ में या मई मंथ में जाके जमा करवाया है। तो हालांकि अभी तक पैसा तो हमारी बैंक से निकला ही नहीं है, तो बैंक में तो पैसा अभी भी पड़ा है, लेकिन अगर बुक्स की बात करें तो बुक्स के आधार पे तो ये पैसा हमारा निकल चुका है। तो अब तो हम तो यही मान के चलेंगे कि हमारे बैंक में जो बैलेंस है वो इक्कीस हजार पाँच सौ।
सौ सोलह रुपए का ही बचा हुआ है, और जबकि बैंक ये कह रहा है कि आपका पैसा हमारे पास तीस हजार आठ सौ इकतालीस रुपए का बचा हुआ है। तो दोस्तों ये पैसा तो निकलना ही निकलना, ये तो तय है, ये तो आज नहीं तो कल निकलेगा। तो अक्सर ये तब होता है जब हम इकतीस मार्च को जो चेक इशू करते हैं तीस तारीख को या फिर इकतीस तारीख को, क्योंकि जो हमने चेक इशू किए वो सेम डेट ज्यादातर क्लियरिंग नहीं हो पाते अलग अलग बैंक होने की वजह से। तो हम एक बार इसको वेरीफाई कर लेते हैं भी कौन से ऐसे जो चेक है वो हमने पार्टी को दे दी, लेकिन हमने अभी तक बैंक से वो पैसा निकला नहीं है उस चेक की अमाउंट का। तो दोस्तों हमारी अगर बुक्स में देखें तो हमारा बुक्स में जो बैंक का डेबिट बैलेंस आ रहा है, टोटल जो आ रहा है वो पैंसठ हजार रुपये आ रहा है। अगर हम बैंक की स्टेटमेंट को देखेंगे तो बैंक का जो क्रेडिट साइड का है, हमारी बुक्स का डेबिट साइड होगा तो बैंक का क्रेडिट साइड होगा, तो ये बैंक के क्रेडिट साइड का टोटल भी पैंसठ हजार रुपये आ रहा है। तो यानी कि हमारा एक साइड तो क्लियर हो चुकी है, अब डिफरेंस आ रहा है डेबिट साइड का। अगर हम डेबिट साइड का बैंक की तरफ से देखें तो बैंक अभी तक ये बोल रहा है कि अभी तक हमने आपको चौंतीस हजार एक सौ उनसठ रुपए इश्यू कर दिए, यानी कि आपने हमारे से चौंतीस हजार एक सौ उनसठ रुपए ले लिए हैं। वो किसी रूप में हो सकते हैं, चाहे आपने नकद निकलवाए हो, चाहे आपने किसी को चेक दिए हो, चाहे आपके खर्चे लगे हो। अगर हमारी बुक्स में देखें तो बुक्स ये कह रही है भी आपने हमने अभी तक बैंक में से तिरालीस हजार चार सौ चौरासी रुपये विड्रॉ कर लिए हैं। अब इसमें बैंक का खर्चा भी शामिल है, जो पार्टियों को चेक दिए वो भी शामिल है, और जो हमने कोई पैसा विड्रॉल किया है वो भी शामिल है। तो दोस्तों अभी तो इन दोनों का जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस अगर हम देखें तो ये जो लास्ट में हमने इकतीस मार्च को जो चेक इशू किए हैं, ये जो तीन चेक है, इन्हीं तीन चेक की अमाउंट का डिफरेंस अभी आ रहा है। अगर इसमें से माइनस करके देखें हम इक्कीस हजार पाँच सौ सोलह रुपये का, अगर इसमें से इक्कीस हजार पाँच सौ सोलह माइनस करेंगे तो ये तिरानवे सौ पच्चीस रुपये का डिफरेंस आ रहा है। और ये तिरानवे सौ पच्चीस रुपये का डिफरेंस आने का कारण यही हो गया भी हमने जो इकतीस मार्च को जो चेक इशू किए थे तीन, ये ये हमारी तरफ से तो एंट्री हमने कर दी, हमने पार्टियों को चेक भी दे दिए, इकतीस तारीख की डेट पर डेट भी उस पर लगी हुई है, लेकिन वो पैसा अभी तक बैंक में से नहीं निकला है, इसलिए बैंक का बैलेंस अभी ज्यादा बोल रहा है। तो दोस्तों अब हमें इस बात को वेरीफाई करना होगा भी ये जो डिफरेंस आ रहा है ये आ क्यों रहा है, क्योंकि अब जब भी हमारी बुक्स की ऑडिट होएगी, जो चार्टेड अकाउंटेंट हो गया जो हमारी बुक्स की ऑडिट करेगा, बुक्स को देखेगा, और जब ये बैंक के साथ इसका मिलान करेगा तो वो हमारे से पूछेगा भी आपका बुक्स का बैलेंस और आपके बैंक स्टेटमेंट के बुक्स में से डिफरेंस आने का कारण बताओ। तो दोस्तों इसी को ही हम बैंक रिकंसाइल बोलते हैं। भी जो डिफरेंस आ रहा है उसको हम एक पेज पर अलग से नोट करके रखते हैं भी ऐसे जो हमने इकतीस तारीख को जो चेक इशू किए वो हमारे बुक्स में तो एंट्री हमने कर दी, लेकिन वो पैसा अभी तक बैंक में से नहीं निकला है।
तो दोस्तों इसी को हम बोलते हैं। अब ये डेट है जो बैंक की डेट हम यहाँ पर लगाएंगे कि कौन कौन सी ऐसी एंट्री है जो बैंक में हो चुकी है, हमारी बुक्स में भी एंट्री है और वो एंट्री बुक्स बैंक में भी है। तो जो डेट हम यहाँ पर बैंक की डाल देंगे और जो बैंक की डेट अभी नहीं आएगी वो हमारे चेक अनरिकनसाइल में पड़े रहेंगे, ताकि हमें पता चलता रहे कि ये चेक है अभी तक बैंक में से निकले नहीं है, इसी की वजह से डिफरेंस आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप बैंक की जब हम लेजर ओपन करेंगे तो इसमें आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रिकनसाइल का, इस पर हम करेंगे तो आपको यहाँ पर बैंक की डेट आ जाएगी। अब जैसे कि पहली डेट है चालीस हजार रुपये की, तो अगर ये चालीस हजार रुपये की तो बैंक में किस तारीख को ये एंट्री है, एक तारीख को, तो हम यहाँ पर इसके बैंक डेट में भी हम ये एक फरवरी 2021 की एंट्री है, तो एक फरवरी 2021 की हम एंट्री कर देंगे। उसके बाद में जो सेकंड एंट्री हमारी पाँच हज़ार रुपये की वो बैंक में हमारी दो तारीख को है, तो यहाँ पर भी हम दो फरवरी 2021 डेट दे देंगे। उसके बाद में ये जो चार हज़ार रुपये की एंट्री है ये भी हमारे बैंक में है, ये भी दो तारीख को है, तो इसकी एंट्री भी हम दो फरवरी 2021 को कर देंगे। उसके बाद में एक सौ पचास रुपये का जो बैंक चार्जेस लगा हुआ है ये भी हमारा एक मार्च को है, एक तीन दो हज़ार इक्कीस कर देंगे। उसके बाद में पच्चीस हज़ार रुपये हमने ये चेक इशू किया, चेक दिया पार्टी को, ये दो मार्च का है, तो ये दो मार्च 2021 की डेट देंगे। उसके बाद में ये पच्चीस हज़ार रुपये की जो ट्रांजेक्शन है ये भी हमारे बैंक में है, ये भी इकतीस तारीख को हमने कैश जमा करवाया था, तो ये बैंक में भी इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को ही है, इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस इंटर प्रेस करेंगे। अब ये जो एंट्री है दो हज़ार रुपये की, एक हज़ार रुपये की और छः हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये की, तो ये अभी तक हमारे इस स्टेटमेंट में नहीं आई है, तो हम इनको छोड़ देंगे और इंटर इंटर प्रेस करके इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हो जैसे मैंने बैंक रिकंसाइल पे एंट्री करी है तो यहाँ पर बैंक डेट के आगे भी ये सारी डेटें शो करना शुरू कर दी है। अभी ये जो एंट्री है ये आपके बैंक में इस तारीख को पैसा निकल चुका है और जब तक इनके आगे कोई डेट नहीं लगेगी तब तक आपको ये पता चलता रहेगा भी ये पैसा हमने बुक्स में तो एंट्री कर दी लेकिन अभी तक इसका पैसा बैंक में से निकला नहीं है। जैसे अब मान लीजिए ये जो चेक है इकतीस तारीख का, अब इस पार्टी ने चार अप्रैल 2021 को बैंक में चेक लगाया है जो हमने पार्टी को चेक दिया था। तो जैसे हमें पता चलेगा भी चार तारीख को पैसा निकल गया है तो हम इसको भी वापस रिकंसाइल करेंगे। तो दोस्तों जब रिकंसाइल पे क्लिक करोगे तो आपके पास जो अनरिकंसाइल एंट्री जो बची हुई है वही शो करेगा, बाकी एंट्री यहाँ से वो हटा देगा। और उसके बाद में हम जो पहला चेक है, जैसे मान लीजिए चार तारीख को, चार अप्रैल को बैंक से पैसा निकल गया, तो यहाँ पर भी हम डेट डाल देंगे चार अप्रैल 2021 की।
तो हालांकि अभी ये मेरे पास डेमो मोड है इसलिए 4 तारीख नहीं ले रहा। अगर हम इसकी 2 तारीख की बात करें तो 2 अप्रैल 2021 को अगर चेक निकलता है, इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ये डेट दिखा देगा भी ये जो पैसा है वो 2 अप्रैल 2021 को बैंक में से पैसा निकल गया है। तो जब भी आप स्टेटमेंट लेके आओगे तो ये 2000 रुपये की एंट्री भी अब आपके खाते में यहाँ शो करेगी। अब आपका जो बैलेंस है वो यहाँ से 2000 रुपये कम होने के बाद में अब अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये का रह जाएगा। फिर भी अगर आपका कोई डिफरेंस आता रहेगा तो जैसे ये दो एंट्रियां और क्लियर हो जाएगी तो आपका बैंक स्टेटमेंट का Closing Balance और हमारी बुक्स का जो Closing Balance है ये दोनों आपस में मैच करते रहेंगे। तो दोस्तों इसलिए हमें ये बैंक को रिकनसाइल करना जरूरी हो जाता है ताकि हमें पता चलता रहे भी हमें कोई गलती से कोई एंट्री नहीं कर दी हो। कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास कोई चेक आया 31 मार्च को, हमने 31 मार्च को बुक्स में एंट्री भी कर दी, लेकिन जो पैसा है वो प्रॉपरली बैंक में 31 तारीख को हमारे लेजर में नहीं आ पाया, यानी कि वो क्लियरिंग का चेक था, दूसरे बैंक में गया था, उसमें 2 या 3 दिन लग गए, तो वो एंट्री हमारी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर अप्रैल में आती है, तो उसकी एंट्री हम अप्रैल मंथ में ही करेंगे। अब जो नए अकाउंटेंट होते हैं वो बैंक स्टेटमेंट को मिलाने के चक्कर में क्या करेंगे, ये जो लास्ट की 3 ट्रांजेक्शन है इसको डिलीट कर देते हैं ताकि हमारा, क्योंकि ये एंट्री अभी तक हमारे बैंक में नहीं है तो हमारे बैंक का स्टेटमेंट है जो इसके हमारे टैली सॉफ्टवेयर के साथ मैच करता रहे। तो आपको एंट्री कोई भी डिलीट नहीं करनी है, चाहे आपका पैसा बैंक से अभी तक नहीं निकला कोई बात नहीं, आज नहीं तो ये 2 दिन बाद 3 दिन बाद कभी भी निकल जाएगा। तो जो डिफरेंस है वो आपको वेरीफाई करके रखना है, उसको रिकनसाइल करके रखना है, ताकि आपसे कोई भी पूछे भी आपका बैंक स्टेटमेंट का और आपके बुक्स में जो Closing Balance का डिफरेंस आ रहा है उसका रीजन क्या है। तो हम ये रीजन क्लियर करने के लिए बैंक का जो स्टेटमेंट है तो है उसे रिकनसाइल करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक देके भी जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।